ये बड़े हर्ष का विषय है कि तिबिया क्लिनिक में आज फीवर क्लिनिक और रूटीन इम्यूनाइजेशन का एक सेंटर खोला गया है। लेकिन आज ही की बात नहीं है, तिबिया क्लिनिक पहले से भी इन कामों को करता रहा है, प्रॉपरली किया है और रिपोर्टिंग भी की है, लेकिन कोविड की भयावहता को देखते हुए और स्ट्रॉन्ग किया है इन्होंने, स्ट्रेंथन किया है। तो जो भी कोविड के पेशेंट आएंगे, फीवर की ओपीडी होगी। फीवर की ओपीडी में एक बड़ा अच्छी बात है कि इन्होंने अपनी पद्धति से जो काढ़ा तैयार किया है उसको देंगे। उस काढ़े से हम बड़े प्रभावित हैं और हम ये चाहते हैं कि इसका खूब प्रचार प्रसार हो, क्योंकि कोविड आजकल कोई लाइलाज बीमारी नहीं है, गंभीर बीमारी नहीं है और वर्तमान में जो तीसरी लहर के कोविड के मरीज़ हैं वो अपने आप ही 5 दिन में ठीक हो रहे हैं। तो हमें ये आशा है कि तिबिया कॉलेज द्वारा तैयार किया हुआ काढ़ा, इसका अपने आप में ही विश्व में नाम है तिबिया कॉलेज का, लोगों को फ़ायदा पहुंचाएगा और अलीगढ़ की जनता को निश्चित रूप से इसको लाभ मिलेगा।
क्या सर यहाँ से वैक्सीनेशन भी होगी क्या?
बिल्कुल वैक्सीनेशन यहाँ से हो रही है, पहले भी होती थी, लेकिन अब इसको और स्ट्रेंथन किया है मैडम ने और ये निरंतर अब वैक्सीनेशन का काम भी चलेगा।
क्या यूनानी के द्वारा इसका कोविड का इलाज भी किया जा रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल, हमारी प्राचीन पद्धतियाँ हैं। एलोपैथी तो आप जानते ही हैं कि आज एलोपैथी में के लिए आजकल पेशेंट इधर उधर भागता है, लेकिन अंतर्मन से आज भी व्यक्ति ये सोचता है कि मुझे कहीं हकीम मिले, मुझे कहीं वैद्य मिले। और ये तो एक हमारा सेंटर है यूनानी पद्धति का, जहाँ बहुत काबिल लोग यूनानी पद्धति से इलाज करेंगे।
गया है वो कितना अहम और क्या है इसमें ख़ास?
देखिए, जो नुस्खा हमारे यहाँ तैयार किया गया है उसका नाम है जोशांदा हुम्मा वबाइया। आजकल जो बीमारियां हैं, जिस टाइप की बीमारी फैल रही, जो कोविड से रिलेटेड बुखार और नज़ले खांसियाँ हो रहे हैं, तो इसी सारी सिम्टम्स को मद्देनज़र रखते हुए हमारे यहाँ के सबसे एक्सपर्ट्स हकीम, जिनकी 50-50 साल की प्रैक्टिस है, उन्होंने ये नुस्खे को मुरत्तब किया है। ये दवाएँ पहले भी इस्तेमाल हुई हैं लेकिन मंज़र आम पे नहीं आ सकी। पिछली लहर में हम क्योंकि एकदम से बहुत ही शदीद अफेक्टेड हो गए थे, तो इसलिए हम लोग ये काम नहीं कर पाए थे। लेकिन अब इस बार हमने इस प्रोसेस को किया और इंशाअल्लाह ये जो दवाएं इसमें मुंतखब की गई हैं ये बहुत ही दानिश्वर लोगों की दवाएं हैं जो कि तजर्बे से अपने हासिल करी है उन्होंने। ये नुस्खा इन जो आजकल के सिम्टम्स हो रहे हैं, नज़ला, खांसी, गले में ख़राश, बुखार, इस टाइप की सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इसमें सारी जो दवाएं हैं उनका इंतख़ाब किया गया है और इसको मुरत्तब किया गया है। इसके साथ साथ इसमें 2 टैबलेट भी पहले मरीज़ को लेनी है, उसके साथ इस जोशांदे का इस्तेमाल करना है। और मुझे ये पूरी उम्मीद है और यकीन है कि इंशाअल्लाह इससे बहुत जल्द हम मुस्तफ़ीज़ होंगे, हम लोगों को फ़ायदा होगा। ये हमारे यहाँ से आज ओपीडी शुरू हुई है, फ़ीवर ओपीडी, और उसमें ये मरीज़ों को फ्री दिया जाएगा और इसके साथ साथ जांचें भी की जाएंगी और जितने मरीज़ को हम ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई दे सकते हैं वो देने की कोशिश करेंगे। दवाखाने से इस चीज़ को हमने तैयार कराया और आज से हमारे यहाँ इस काम की शुरुआत हो गई है।
क्या मैडम यहाँ से वैक्सीनेशन भी होगी?
जी, वैक्सीनेशन पहले हमारे यहाँ होता था, ऐसा नहीं कि वैक्सीनेशन नहीं होता था, लेकिन किसी वजह से थोड़े अरसे बंद रहा। फिर हमने आज से वैक्सीनेशन भी शुरू किया है। हर वेंसडे को और सैटरडे के दिन हम एक वैक्सीनेशन कराएंगे। बच्चों के लिए ख़ास तौर से इंतज़ाम किया गया है। जितनी भी प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, जितने भी बच्चों के वैक्सीनेशन है, उनको प्रॉपर तरीके से हर डोज़ के हिसाब से उनको बुलाया जाएगा और उनको वैक्सीनेटेड किया जाएगा।